इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dazit 10 Tablet एंटीहिस्टामाइन नामक दवाओं के एक समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल एलर्जी की विभिन्न स्थितियों के इलाज में किया जाता है। यह खुजली, सूजन और रैशेज जैसे लक्षणों से राहत दिलाता है। Dazit 10 Tablet खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। आप इसे जिस लिए ले रहे हैं उसके आधार पर Dose अलग हो सकती है। इसे उसी प्रकार लें जैसा कि डॉक्टर द्वारा पर्ची में लिखा गया है। इस दवा की आवश्यकता आपको केवल उन दिनों हो सकती है जब लक्षण दिखाई पड़ते हैं, या लक्षणों को होने से रोकने के लिए आपको इसे हर रोज लेना पड़ सकता है। अगर आप इसे सलाह के अनुसार समय से पहले लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं। यह दवा आमतौर पर काफ़ी सुरक्षित है। You may experience dizziness and sleepiness after taking the medicine. ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों बाद दूर हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर एडजस्ट हो जाता है। अगर वे बने रहते हैं या आपको परेशान करते हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी या हृदय से संबंधित कोई समस्या है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए क्योंकि एंटीहिस्टामाइन आपकी हार्ट बीट को बढ़ा सकते हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है। आमतौर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है, लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रहे हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।